Hi guys, welcome back to my channel JSuper kaur। आज मुझे बहुत ही बैक टू बैक मैंने ये दो वीडियोस शूट किए हैं, तो एनीवे anyway, आप लोग मेरे दोस्त हो, आप लोग बुरा नहीं मानोगे, we are best friends after all. तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज के वीडियो में मैं आपको बहुत ही आसानी से घर पे ही क्लेंजिंग मिल्क कैसे बनाना है। तो जब हम मेकअप करते हैं तो हमें अपने मेकअप को उतारने के लिए क्लेंजिंग मिल्क की ज़रूरत पड़ती है, अपनी स्किन को इम्प्योरिटीज से क्लीन करने की बहुत ज़रूरत पड़ती है। मार्केट में अगर आप क्लेंजिंग मिल्क खरीदने जाएंगे तो आपको अच्छी क्वालिटी वाला वो आपको अराउंड सौ, दो सौ, तीन सौ रुपये तक का पड़ेगा। तो क्यों आपको इतने पैसे खर्चने जब आप घर पे ही बहुत अच्छा सा क्लेंजिंग मिल्क बना सकते हो, और डेफिनेटली वो आपकी स्किन को, आपकी स्किन के मेकअप को क्लीन तो करेगा ही, साथ में आपकी स्किन के लिए कोई साइड इफेक्ट नहीं, कोई केमिकल नहीं है, घर की बनी हुई चीज़ है, बहुत ही बढ़िया है। और सबसे बड़ी बात है अफोर्डेबल है। तीस चालीस रुपए में आपका ये क्लेंजिंग मिल्क बन जाएगा। मैंने देखिए ये दो बॉटल्स भर के रख ली हैं।
दोस्तों मुझे आप लोगों से एक छोटा सा फेवर चाहिए। अगर आप लोग मेरे सच्चे सब्सक्राइबर्स हो तो मेरी सिस्टर ने भी अपना यूट्यूब चैनल बनाया है कुक विद गुरजीत, और उनके चैनल को मैंने अपने चैनल पे फीचर किया है। प्लीज़ आप उनको show some love to her. And दोस्तों ये खजूर के लड्डू अमेजिंग, डाइट फ्री, बिना चीनी के और बहुत टेस्टी हैं। ऐसी बहुत सी रेसिपीज़ हैं। सब्सक्राइबर्स हों, अगर आप मेरे बेस्टेस्ट फ्रेंड्स हो, मुझे प्यार करते हो, तो प्लीज़ आप उसको भी अपना थोड़ा प्यार दीजिए। Show some love to her, show some support to her. She is amazing cook, वो बहुत बहुत टेस्टी खाना बनाती है। सीरियसली, मतलब मैं कोई भी बड़ा से बड़ा शेफ़ उसके आगे फेल है। होममेड मेयोनीज़, वेज मेयोनीज़, आलू की सब्ज़ी, वो जो बनाती है बस वो जादू कर देती है। तो दोस्तों प्लीज़ उसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
तो चलिए देखते हैं इसको बनाना कैसे है। Let's get started with the video.
तो दोस्तों आपको कोई भी मॉइस्चराइज़र लेना है, आपका फेवरेट मॉइस्चराइज़र, मैं यहाँ पे कोको बटर का ले रही हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत सारा पड़ा है और मुझे कोको बटर की खुशबू बहुत अच्छी लगती है। या फिर आप मेरा DIY body lotion भी देख सकते हैं, उसका वीडियो अगर नहीं देखा तो अभी चेकआउट कीजिए। एंड, uh, वो भी बहुत मॉइस्चराइजिंग है, सॉफ्ट ऑन द स्किन है, वो भी यूज़ कर सकते हैं। या फिर एक जॉनसन्स बेबी लोशन आता है, मिल्क में भी आता है और एक प्लेन बॉडी लोशन भी आता है, फोर्टी फाइव या आई थिंक फोर्टी या फिफ्टी रुपीज़ का है ये। एंड ये बहुत soothing and soft on the skin होता है, तो जिन लोगों की बहुत हाइपर सेंसिटिव स्किन है they can use this Johnson's baby lotion. आप कोई भी कंपनी का ले लीजिए। अब मैं फटाफट से ये सात से आठ टेबल स्पून मैंने इसमें मॉइस्चराइज़र डाला है, साथ में मैंने इसमें दो से तीन चम्मच रोज़ वाटर डाल रही हूँ। रोज़ वाटर मैंने बताया दोस्तों इसमें आपका मेकअप उतारने की प्रॉपर्टीज़ होती हैं। एंड थर्ड इंग्रेडिएंट मैं दिखाना भूल गई, ये है जॉनसन्स बेबी शैम्पू। दोस्तों आपको हेयर शैम्पू नहीं लेना है, बालों का शैम्पू बिल्कुल मत लें, बेबी शैम्पू लें जो बहुत ही माइल्ड होता है। एंड आप कोई भी ले सकते हैं, यहाँ पर मैंने जॉनसन्स बेबी का लिया है। अब मैंने ये दो जार्स, दो कंटेनर्स इससे भर लिए हैं। और दोस्तों ये सारी ही स्किन टाइप्स के लिए बहुत बहुत अच्छा है, तो आप इसे ज़रूर बनाएं and it feels so soft on.
तो दोस्तों देखा आपने कितना आसान था घर पे ही क्लेंजिंग मिल्क बनाना। तो मेकअप को रिमूव करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, ऑयल्स एंड एवरीथिंग। बाहर से आप आई makeup remover या लिप makeup remover अगर खरीदोगे तो वो भी बहुत महंगे आते हैं। अगर क्लेंजिंग मिल्क बनाना इतना आसान है तो इससे अच्छा हम घर पे ही बना लें। दोस्तों आप लोग मुझे बहुत कमेंट्स करते हो कि आपकी स्किन बहुत अच्छी है, हमें ऐसी करनी है। तो सबसे पहली बात आप मेरी सुन लीजिए, आप मेरी कोई भी स्किन के फेस पैक या कुछ भी लगाते हैं उससे पहले आपकी स्किन को बिल्कुल क्लीन होना बहुत ज़रूरी है।
आप मेकअप करते हैं तो भी क्लेंजिंग मिल्क से उस मेकअप को उतारें, मेकअप नहीं भी किया है तो भी रात को सोते समय आपको क्लेंजिंग मिल्क यूज़ करना चाहिए, ताकि आपकी स्किन पे जो पॉल्यूशन से या एटमॉस्फेयर से जितना भी डर्ट आएगी आपकी स्किन पे आई है वो सारी उतर जाए। तो क्लेंजिंग मिल्क करना बहुत ज़रूरी है। ये भी एक बहुत बड़ा कारण होता है अगर आपके पिंपल्स या आपकी स्किन क्लीन नहीं होती तो। मैंने ये video back to back shoot इसीलिए किया है क्योंकि मैंने ये इतना सारा काजल लगा रखा है, तो इसको मैं आपके सामने रिमूव करके दिखाऊंगी। तो मैं ये कॉटन में थोड़ा सा क्लेंजिंग मिल्क ले लूँगी इस तरह से। ये एक ड्रॉप अगर आप देख सकते हैं इतना सा लेना है। एंड now इस साइड फेस के इस साइड पे मैं इसको रिमूव करना शुरू कर दूंगी। दोस्तों इसकी खुशबू बहुत अच्छी है। अभी मैं आईज पे भी करके दिखाऊंगी। ये देखिए, ये मैंने बीबी क्रीम लगा रखी थी, you can see कितनी आराम से उतर गई। Just one drop of cleansing milk से मेरी सारी ये जो बेस मेकअप था जो मैंने बीबी क्रीम लगा रखी थी उतर गई है। मैं आपको आई मेकअप के लिए भी मैंने एक ड्रॉप लिया है और मैं एक आई बिल्कुल क्लोज कर लूँगी इस तरह से, और मैं आपको अभी दिखाऊंगी इसको उतार के। ये देखिए, आप देख सकते हैं, ये देखिए, तो आप देखेंगे एक ड्रॉप से मेरा कितना सारा आई मेकअप रिमूव हो गया है। और मैं जब भी मेकअप उतारती हूँ तो एक साइड से जब मेकअप आ जाता है तो मैं इसको पलट के वही कॉटन थोड़ी सी यूज़ कर लेती हूँ। दोस्तों आप इसको कंजूस कह लो या, एंड ये मैंने सिर्फ एक ड्रॉप और लगाया, एक ड्रॉप से कम ही है। इसकी खुशबू बहुत अच्छी है। ये देखिए दोस्तों, तो आप देख सकते हैं एक साइड पे मैंने मेकअप ऑलमोस्ट उतार लिया है। यहाँ पे 80-90% बेस मेकअप तो बिल्कुल उतर गया है और आईज का हल्का सा बचा है। मैंने दोस्तों दो ड्रॉप्स आपके सामने यूज़ करी हैं, एक बिल्कुल थोड़ा सा पिंच मैंने बिल्कुल थर्ड ड्रॉप मतलब आधी ड्रॉप और ली थी और उससे मैंने अपना लास्ट का आई मेकअप क्लीन कर लिया है एंड मेरा base makeup and eye makeup उतर गया। You can see अब ब्लैक नहीं आ रहा, ग्रे आ रहा है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये मैंने कितनी आराम से अपना मेकअप आप लोगों के सामने ऑन स्क्रीन उतारा है। कई लोग मुझे बोलते हैं कि JSuper kaur आप नो मेकअप लुक में या बिना मेकअप के ऑन स्क्रीन नहीं आती हैं, तो आप देख सकते हैं ये मैं ऑन स्क्रीन बिना मेकअप के आपके सामने बैठी हूँ। तो I feel so soft, मेरी SKIN बहुत सॉफ्ट फील कर रही है इस क्लेंजिंग मिल्क को यूज़ करने के बाद, आप देख सकते हैं। दोस्तों इस क्लेंजिंग मिल्क को मैं टेन में से एक्चुअली ट्वेंटी, हंड्रेड, थाउजेंड मार्क्स देने वाली हूँ, because मेरी SKIN इतनी सॉफ्ट फील कर रही है, कोई खिंचाव नहीं है, इट फील सो सॉफ्ट। और सारा मेकअप बहुत ही आराम से दो से तीन ड्रॉप में, मतलब अगर आपने इतनी बॉटल, इतनी शीशी भर ली है तो ये आपकी कम से कम दो से तीन महीने आराम से चल जाएगी। आपको कोई ज़रूरत नहीं है बाहर से महंगा क्लेंजिंग मिल्क लेने की, घर पे ही ये इजीली क्लेंजिंग मिल्क बनाए। तो दोस्तों अब मैं कार्टून लग रही हूँ, मैं अब जाकर अपना बाकी मेकअप भी उतारती हूँ, मैं आप लोगों को और बोर नहीं करती। मेरा वजूद, मेरा अस्तित्व, मेरी identity is only because of you. अगर आप लोग हो तभी मैं हूँ। तो थैंक यू सो मच दोस्तों। मेरे videos को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब के साथ आपको एक बेल बटन मिलेगा, बेल बटन को पुश ज़रूर कीजिएगा ताकि आप मेरे नए videos के लिए नोटिफाइड रहें। मेरे घर की बेल लगातार बजती जा रही है तो मुझे अब भागना है। And I will see you in my next video. मुझे आप लोग बहुत सारा मिस करना, मैं आप लोगों को बहुत मिस करूँगी। I love you all. मैं फिर से आ गई दोस्तों। मैं नहीं चाहती थी कि आप लोग मेरी कार्टून वाली शक्ल याद रखो। ये मैंने दोनों साइड का मेकअप रिमूव कर लिया है। और दोस्तों जो जो लोग मुझे बिना मेकअप के देखना चाहते थे, ये मैं बिना मेकअप के आपके सामने आ गई हूँ। एंड अब मैं विदा लूँगी finally. I love you all.